तो आज का टॉपिक यार काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाला है। ऑनलाइन डिग्रीज़ का ट्रेंड आप देख सकते हो कितना यहाँ पे बढ़ता जा रहा है। स्पेशली आफ्टर कोविड ये बहुत बढ़ गया है। लोगों में एक वो चीज़ आ गई है कि यार हम घर बैठे बैठे एक अच्छी तरीके से हम एजुकेशन ले सकते हैं। तो उसी बारे में यार आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं। तो आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि Online degree अगर हम bca की करते हैं तो उसके क्या-क्या फ़ायदे रहने वाले हैं, सारी चीज़ें यार हम डिस्कस करेंगे इस वीडियो में। तो आजकल यार जैसा कि हमको सबको पता है कि मार्केट में स्किल्स की value बहुत है और स्किल्स आप ऑनलाइन यहाँ पर सीख सकते हो और यहाँ पे बहुत बेनिफिट्स होते हैं, जैसे कि हम काफ़ी कम पैसों में यहाँ पे सीख सकते हैं, Online degree लेकर स्किल्स को हम यहाँ पे सीख सकते हैं। तो यार जब भी हम bca करने का मूड बनाते हैं तो यहाँ पे हमारे पास ऑप्शंस क्या होते हैं, या तो हम किसी गवर्नमेंट कॉलेज में जाते हैं या फिर हम किसी एंट्रेंस टेस्ट में देके एक अच्छी प्राइवेट टॉप कॉलेज में जाएंगे, या फिर हम जो दूसरी नॉर्मल कॉलेजेस होती हैं प्राइवेट वहाँ पे जाके हम यहाँ पे एडमिशन लेते हैं। एक और बेस्ट ऑप्शन हमारे पास होता है यार कि हम Online degree यहाँ पर ले लें bca की, जहाँ पे आप घर बैठे बैठे यहाँ पे वो डिग्री कर सकते हो। तो अब बात करते हैं यार कि क्या-क्या फ़ायदे आपके होते हैं यहाँ पे ऑनलाइन एक डिग्री के। सबसे पहला फ़ायदा होता है यार टाइम फ्लेक्सिबिलिटी। आप घर बैठे बैठे यहाँ पे डिग्री कंप्लीट कर सकते हो, आपको कहीं जाना नहीं है, तो आपको यहाँ पे आपका टाइम भी सेव होगा, आपको ट्रैवल नहीं करना पड़ेगा लोग रोज़ रोज़। तो काफ़ी यार मेरा एक दोस्त है जिसको अपनी वो कॉलेज से यहाँ कॉलेज ट्रैवल करता था यार एक घंटा सुबह एक घंटा शाम को, ठीक है, तो दो घंटे तो उसके दिन के सिर्फ ट्रैवलिंग में ही चल गए। तो यहाँ पे ऑनलाइन जब आप करते हो तो ये एक फ्लेक्सिबिलिटी आपकी बचती है। तो अगर आपका एक दिन में दो घंटे बच रहे हैं तो आप देख सकते हो साल में तीन साल में आपका कितना टाइम बच जाएगा। तो सेकंड पॉइंट की बात करते हैं यार जो कि है टाइम फ्रीडम। तो यहाँ पे क्लासेस का जो शेड्यूल है वो आप अपने हिसाब से यहाँ पे सेट कर सकते हो, जो भी टाइम आपको अच्छा लगता है वो वाला क्लास का टाइम आप पिक कर सकते हो। तो फ्लेक्सिबिलिटी यार आपको यहाँ पे मिल जाती है जब आप Online degree करते हो। तीसरा सबसे बेस्ट और मैं बोलूँगा खास जो बेनिफिट होता है यार online BCA degree करने का वो है यहाँ पे लेस फीस। फीस आपकी कंपैरेटिव लेस होती है। अगर आप एक ऑफलाइन में जाओगे तो लाखों रुपए लग जाते हैं। कुछ कुछ कॉलेजेस हैं यार जो कि यहाँ पे चार से छः लाख रुपए तक भी एक bca degree का चार्ज करते हैं, जो कि बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव हो जाता है यार बच्चों के लिए। वहीं पे यार अगर हम Online degree की बात करें तो यार ये आपकी जनरली एक से दो लाख के बीच में हो जाएगी। एक और इसका बेनिफिट आपको ये भी मिलता है तो यार आप यहाँ पे अपने फैमिली के साथ होम टाउन में आप रह सकते हो, ठीक है, आपको कहीं बाहर जाने की ज़रूरत नहीं है, आप अपने होम टाउन में रह सकते हो। तो वो आपका जो लिविंग एक्सपेंडिचर का जो खर्चा होता है यार, आप किसी दूसरे शहर में जाके कॉलेज पढ़ोगे तो बहुत सारा लिविंग कॉस्ट आपका आ जाता है यार। पीजी में रह रहे हो तो पीजी में आपको किराया देना पड़ेगा। यहाँ पे अगर आप फ्लैट लेके रह रहे हो या फिर कोई रूम लेके रह रहे हो तो उसका आपको एक रेंट देना पड़ेगा। तो काफ़ी फिर खाने पीने के आपके एक्सपेंसेस होंगे, ट्रैवलिंग के वहाँ पे ज़्यादा आपको एक्सपेंसेस होंगे। तो कुल मिला के आपका जो एडिशनल कॉस्ट अगर हम किसी और जगह जाते हैं तो एटलीस्ट अगर मैं बीस हज़ार पर मंथ एक बेसिक कॉस्ट भी मानूँ तो बीस हज़ार इंटू एक साल हो गया यार दो लाख चालीस हज़ार। तो दो लाख चालीस हज़ार आपका लिविंग कॉस्ट लग रहा है।
इसी को यार आप मल्टीप्लाई कर दो थ्री से, तो यहाँ पर जो कॉस्ट निकल के आती है यार वो है छः लाख साठ हज़ार रुपये, जो कि तीन साल में आपका लिविंग कॉस्ट लगने वाला है। वो कॉस्ट यार आपका बच सकता है अगर आप Online BCA की डिग्री करते हो तो। काफ़ी लोगों को यार यहाँ पे ये एक मिथ भी रहती है कि यार Online degree ki value नहीं रहती है। तो यहाँ पे यूजीसी ने कह दिया यार कि Online degree भी आपकी इक्विवेलेंट वैलिड होती है, रेगुलर की डिग्री की जैसे ही उसको यहाँ पे लिया जाता है। तो एक यहाँ पे ये मिथ भी लोगों की होती है यार Online degree की इतनी value hoti hai। तो यार मैं बोलूँगा बहुत सारी चीज़ें डिपेंड करती है, आप कोर्स करिकुलम देखो, उस कॉलेज का कोर्स करिकुलम अच्छा है तो बिल्कुल यहाँ पे Online degree की भी value hoti hai यार। आप बस कोर्स करिकुलम देखो, अच्छी अच्छी चीज़ें आप वहाँ पे पढ़ोगे, अच्छे से आप स्किल्स को सीखोगे तो जॉब मिलने में भी आपको यार कोई दिक्कत नहीं आएगी। मेन चीज़ यार आपको देखना है कि वो जो कॉलेज है अगर वो यूजीसी अप्रूव्ड है तो आप बिल्कुल कर सकते हो, उस उस डिग्री की value यहाँ पर रहेगी। अब काफ़ी लोगों को सिर्फ IGNOU का ही पता है कि बस ये एक ही कॉलेज है जहाँ से हम ऑनलाइन या डिस्टेंस BCA कर सकते हैं, Online degree कर सकते हैं। बट यहाँ पे बहुत अलग अलग कॉलेजेस हैं, पचास से ज़्यादा यूजीसी अप्रूव्ड कॉलेजेस हैं यार जो आपको BCA कराती है यार ऑनलाइन और डिस्टेंस मोड में। तो जैसे कि मैंने बताया कि यार पचास से ज़्यादा यूनिवर्सिटी हैं, बट अब आपके मन में ये क्वेश्चन ज़रूर आ रहा होगा कि यार इनमें से कौन सी बेस्ट यूनिवर्सिटी है, कैसे हम सेलेक्ट करें, कैसे हम कॉलेज को कंपेयर करें कि कौन सी कॉलेज बेस्ट है, फीस को हम कैसे कंपेयर करें। तो इसी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन यहाँ पर देती है एक वेबसाइट जिसका नाम है यार कॉलेज विद्या। तो ये एक ऐसा प्लेटफॉर्म है यार जहाँ पे सत्तर प्लस अप्रूव्ड online universities listed हैं। यहाँ पे यार आप अपना इंटरेस्ट, स्टूडेंट रेटिंग, बजट को देख प्लेसमेंट असिस्टेंट के बेसिस पे आप चूज कर सकते हो। तो आप देखते हैं यहाँ पे कॉलेज विद्या की वेबसाइट को यार। तो यार आप देखते हैं कॉलेज विद्या की वेबसाइट को अच्छे से एक्सप्लोर करते हैं। ये बिल्कुल फ्री पोर्टल है यार, आप फ्री में इसको यूज़ कर सकते हो, जो कि इनका बेस्ट पार्ट है। प्लस यहाँ पे आपको कंसल्टेशन भी यहाँ पे मिलती है, आप यहाँ पे उनसे बात कर सकते हो। अगर आपको कोई भी डाउट होता है आप यहाँ पे कंसल्टेशन ले सकते हो, वो भी एक काफ़ी अच्छा फीचर है इस वेबसाइट का। थर्ड चीज़ यार यहाँ पे आप कंपेयर कर सकते हो यहाँ पे यूनिवर्सिटीज़ को, जो भी बेस्ट यूनिवर्सिटी आपको लगती है और आप उसको चूज़ कर सकते हो यहीं से ही। अब कैसे वो चीज़ें करते हैं जानते हैं। तो यहाँ पे इस वेबसाइट पे यार बहुत तरी तरीके के कोर्सेज हैं, पीजी कोर्सेज भी हैं, यूजी कोर्सेज भी हैं। एग्जाम्पल के लिए यार मैं BCA सेलेक्ट कर लेता हूँ। अगर मुझे BCA के बारे में यहाँ पे जानना है तो उसके बारे में यार आपको ये फॉर्म यहाँ पे भरना पड़ेगा, ठीक है। सो फॉर एग्जाम्पल मैं यहाँ पे भर देता हूँ फटाफट से इस फॉर्म को। तो आप यहाँ पे ऐसे यहाँ पे अपनी डिटेल्स भर सकते हो। स्पेशलाइजेशन आप चूज़ कर सकते हो यार कि आप जैसे कि एक BCA जनरल होता है और होता है कि आप कोई स्पेशलाइजेशन में कर रहे हो, जैसे artificial intelligence, cloud and security, cyber security हो गया। तो फॉर एग्जांपल के लिए मैं यहाँ पे सिर्फ जनरल यहाँ पे सेलेक्ट कर रहा हूँ। आपकी जो भी रिक्वायरमेंट हो आप सेलेक्ट कर सकते हो। देन आपको फाइंड बेस्ट यूनिवर्सिटी पे क्लिक करना है। फिर आपको यहाँ पे ये सर्वे आएगा, यहाँ पे आपको कुछ सिंपल से क्वेश्चन का आंसर देना है। इन क्वेश्चन का आंसर यार आप अच्छे से देना, उस हिसाब से यार ये आपको अपने लिए, आपके लिए जो भी बेस्ट यूनिवर्सिटी है वो सेलेक्ट करके देंगे। तो जैसे कि आर यू करंटली वर्किंग, तो जैसे मैं यहाँ पे नो सेलेक्ट कर देता हूँ।
Hours can you dedicate on weekly basis, तो फॉर एग्जांपल मैं चार से आठ घंटे या फिर आठ, चलो मैं हूँ आठ से सोलह घंटे पढ़ सकता हूँ, तो मैंने ये सेलेक्ट कर लिया। उसके बाद में बजट, ये एक बहुत इंपॉर्टेंट है, जिस हिसाब से आप बजट चूज़ करोगे उस हिसाब से वो फिर आपको कॉलेजेस यहाँ पर रिकमेंड करेंगे। तो मैं यहाँ पे साठ हज़ार से एक लाख तक का कर लेता हूँ। फिर मैं देख सकता हूँ आपके हाईएस्ट क्वालिफिकेशन क्या है, तो भाई कंप्लीटेड ट्वेल्थ में सेलेक्ट कर लेता हूँ। फिर यहाँ पे what matters you the most, कि आपको आपकी रिक्वायरमेंट क्या है। अगर आपकी कम फीस है तो आप ये ऑप्शन सेकंड ऑप्शन सेलेक्ट कर सकते हो, right university right course, I only care about the degree. So for example मुझे राइट यूनिवर्सिटी राइट कोर्स चाहिए, वो मैंने कर लिया। अगर आपको ई एम आई चाहिए तो कुछ कुछ लोगों को ई एम आई चाहिए होती है, तो मैं फॉर एग्जांपल के लिए यस कर लेता हूँ। How much did you score last में, तो फिफ्टी टू एट्टी मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ। Through which you can get placement hike and promotion, तो अगर आप ऐसी यूनिवर्सिटी देखना चाहते हो जहाँ से आपको अच्छी प्लेसमेंट मिले, बिल्कुल हाँ, तो हम यस सेलेक्ट कर लेते हैं और फिर हम सबमिट कर देंगे। इन इस सर्वे को यार आपको भरना बहुत ज़रूरी है, तभी आपको यहाँ पे बेस्ट कॉलेजेस वो आपको सेलेक्ट करके देंगे जो आपके लिए यहाँ पे बेस्ट कॉलेजेस हैं। तो अब आप देख सकते हो काफ़ी सारी यहाँ पे कॉलेजेस यहाँ पे अवेलेबल हैं जिस पे आप देख सकते हो, ठीक है। यहाँ पे नेक्स्ट करोगे तो आपको और यहाँ पे दिख जाएगी। तो जितनी भी आपने जो जिस हिसाब से फॉर्म भरा आपके हिसाब से जो बेस्ट होगी वो यहाँ पे निकल के आ जाएगी। ऑनलाइन और डिस्टेंस फीस ये आसानी से आप यहाँ से कर सकते हो। सेकंड फीचर जो मैंने बताया था कि वीडियो कंसल्टेशन आप देख सकते हो यहाँ पे अगर आपको वीडियो कंसल्टेशन चाहिए तो आप यहाँ पे वीडियो काउंसलिंग भी कर सकते हो, कॉल कर सकते हो। मेंटोर्स होते हैं, जितने भी आपके डाउट्स हैं वो यहाँ पे ये सॉल्व कर सकते हैं, वो यहाँ पे ये सॉल्व कर देंगे। बेस्ट पार्ट इस प्लेटफॉर्म का ये है कि आपसे कोई चार्ज नहीं करते हैं यार। ये जो यहाँ पे प्लेटफॉर्म है ये बिल्कुल यहाँ पे फ्री अवेलेबल है आप लोगों के लिए। अब फॉर एग्जांपल मैंने यहाँ पे देख लिया, मुझे ये ऑनलाइन मणिपाल वाला सही लगा, ठीक है, बीस हज़ार पर सेमेस्टर की यहाँ पे फ़ीस है, ठीक है, मैं यहाँ पे इस पर प्रोसीड करूँगा। अगर आपको कुछ किसी से यार बात करनी कंसल्टेशन, तो आप यहाँ पे talk with a licensed expert पे क्लिक करके कर सकते हो। एक और अच्छा, एक और फीचर यार जो मैं बताना चाहूँगा, ऐड टू कंपेयर, आप यहाँ पे कंपेयर भी कर सकते हो यार इस ऑप्शन से। For example Manipal and Uttaranchal university को मैं कंपेयर करना चाहता हूँ तो मैं यहाँ से कंपेयर भी कर सकता हूँ। तो अब मुझे यार डिटेल में इंफॉर्मेशन मिल जाएगी। आप देख सकते हो यहाँ पे कि फ़ीस किस में ज़्यादा है, तो आप देख सकते हो यहाँ पे उत्तरांचल यूनिवर्सिटी में फ़ीस कम है, बारह हज़ार पर सेमेस्टर ही है। तो अगर मेरा प्रायोरिटी फ़ीस होगी तो फिर मैं उत्तरांचल चूज़ करूँगा, नहीं तो फिर मैं मणिपाल जाऊँगा। तो यहाँ पे अच्छे अच्छे से आपको ये बता देगा एग्जामिनेशन पैटर्न अच्छे से आप देख सकते हो यहाँ पे ये करके देते हैं आपको कंपेयर। तो कंपेयर कर लिया, फॉर एग्जांपल मुझे ये वाली यूनिवर्सिटी ज़्यादा अच्छी लगी उत्तरांचल, मैं यहाँ पे प्रोसीड करूँगा। उसके बाद में ये सारी कुछ यहाँ पे इंफॉर्मेशन आएगी कि ऐसे यहाँ पे ये इन्फॉर्मेशन है, सैम्पल सर्टिफिकेट इन्होंने दिखा दिया है। उसके बाद में आप देख सकते हो यूजीसी अप्रूव्ड है, एआईसीटी अप्रूव्ड है। फिर मुझे यहाँ पे क्या करना है, जब मेरे को यार यूनिवर्सिटी पसंद आ गई उसके बाद में मुझे प्रोसीड टू यूनिवर्सिटी करना है।
उसके बाद यार ये मुझे यहाँ पे रीडायरेक्ट कर देंगे इस पेज पे। उसके बाद में आप यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हो कि आप नेशनल एप्लीकेंट्स हो एंड देन आप यहाँ पे इस फॉर्म को भर सकते हो और यहाँ पे रीच आउट कर सकते हो यार इस यूनिवर्सिटी में। और इतना सिंपल से यार आपका एडमिशन हो जाएगा ऑनलाइन BCA डिस्टेंस में। अगर आप इंटरेस्टेड हो आप इस वेबसाइट को यूज़ कर सकते हो। सो, काफ़ी सारी फेक वेबसाइट्स भी होती है यार, बट ये काफ़ी अच्छी वेबसाइट है। यहाँ पे आपको सपोर्ट भी मिलता है, पोस्ट डिग्री सपोर्ट भी यार यहाँ पे ये प्रोवाइड करते हैं। आपको यार यहाँ पे एक डेडिकेटेड काउंसलर मिलता है। तो अब यार डेडिकेटेड काउंसलर का फ़ायदा ये होता है कि यार यूनिवर्सिटी के पास तो बहुत सारे बच्चे होते हैं, वो हर बच्चे की प्रॉब्लम सॉल्व नहीं कर पाते हैं, बट आपके पास एक डेडिकेटेड काउंसलर रहेगा तो यार आपकी प्रॉब्लम आसानी से सॉल्व हो जाएगी यार। तो इस वीडियो में इतना ही। आई होप सो आपको अगर ऑनलाइन BCA या डिस्टेंस से bca करना है तो एक आइडिया मिलेगा। bca के अलावा भी यार आपको mca करना हो या कोई और भी आपको डिग्री करनी हो, आप इस वेबसाइट को यूज़ कर सकते हो यार। डिस्क्रिप्शन में लिंक है यार, उसको जाके चेकआउट कर लेना। इस वेबसाइट को देखना बहुत बढ़िया प्लेटफॉर्म है। तब तक के लिए चलते हैं। This is Tushar Badeewal signing off.